Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो इस video में हम जानेंगे कि UCO Bank में online zero balance savings account कैसे ओपन करते हैं। तो इसके लिए हमें अपने मोबाइल फ़ोन में एक ऐप इंस्टॉल कर लेना होता है जिसका नाम है यूको पे प्लस। तो ये ऐप इंस्टॉल कर लेने के बाद ओपन करना होता है और उसके बाद हमें यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन को अग्री करना होता है और उसके बाद हमें अपना Mobile Number एंटर करना होता है। चलिए फटाफट से ये एंटर कर लेते हैं। उसके बाद सबमिट पर टाइप कर लेना होता है। तो यहाँ पर हमने सबमिट पर टाइप कर लिया और उसके बाद हमें अपनी डिटेल्स कुछ इंटर करनी होती है। सबसे पहले हमें अपना फुल नेम इंटर करना है, उसके बाद जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ इंटर करना है, उसके बाद हमें एक ईमेल आईडी एंटर करना होता है और एक पर्सनल आइडेंटिफिकेशन टाइप यहाँ पे चूज़ करना होता है। तो यहाँ पे आप कुछ भी, बहुत सारे यहाँ पे आईडी आप चूज़ कर सकते हैं, पासपोर्ट, पैन कार्ड, बहुत सारे हैं, आप अपनी मर्ज़ी से अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से हमें अपनी सारी डिटेल्स इंटर कर लेनी होती है। और ये यूको पे प्लस एक वॉलेट ऐप है UCO Bank का। तो सबसे पहले हमें इसके लिए रजिस्ट्रेशन करना होता है, उसके बाद हम अपना Account open कर सकते हैं ऑनलाइन। तो चलिए फटाफट से हम अपना फुल नेम यहाँ पे एंटर कर लेते हैं और उसके बाद अपना जेंडर भी सिलेक्ट कर लेते हैं जो कि ऑलरेडी सिलेक्टेड है। तो यहाँ पे जेंडर ऑलरेडी सिलेक्टेड है और यहाँ पे हमें अपना डेट ऑफ बर्थ इंटर करना होता है। देखिए डेट ऑफ बर्थ आपको इस तरह से इंटर नहीं करना होता है जिस तरह से आप यहाँ पे देख रहे हैं। यहाँ पे आपको एक कैलेंडर का साइन मिलता है, तो इस पर आपको टैप करना होता है और यहाँ से आप जो है अपना डेट, ईयर सब कुछ जो है चूज़ कर सकते हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से हम अपना डेट ऑफ बर्थ इंटर करते हैं। तो ये सब कुछ आप लोगों को मैं लाइव दिखा रहा हूँ ताकि आपको अपना Account open करने में कोई परेशानी ना हो। सबसे पहले तो ये हम रजिस्टर कर रहे हैं वॉलेट के लिए ताकि हम वॉलेट में लॉगिन कर सकें और उसके बाद हम आपको दिखाएंगे कि अपना Account कैसे ओपन करना होता है। तो आपको पूरा ही प्रोसेस इस video में दिखाने वाला हूँ मैं। और यहाँ पे हमें अपना एक ईमेल आईडी एंटर कर लेना होता है इस तरह से और यहाँ पे एक पर्सनल आइडेंटिफिकेशन टाइप चूज़ करना होता है, मतलब एक आईडी। तो यहाँ पे पासपोर्ट है, पैन कार्ड है और वोटर आईडी कार्ड भी है, ड्राइविंग लाइसेंस है, Aadhar Card है, इलेक्ट्रिसिटी बिल है, राशन कार्ड है। यहाँ पे आपको जो अच्छा लगे आप अपनी मर्ज़ी से चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने Aadhar Card चूज़ किया है। उसके बाद नीचे आपको जो आप चूज़ करते हो उसी का नंबर आपको नीचे एंटर करना होता है। जैसे मैंने Aadhar Card चूज़ किया तो Aadhar Card का नंबर एंटर करूँगा। अगर आपने पासपोर्ट चूज़ किया तो पासपोर्ट का नंबर एंटर करेंगे आप, और पैन कार्ड चूज़ किया तो पैन कार्ड का नंबर एंटर करेंगे। तो इस तरह से जो भी आप चूज़ करते हो उसका नंबर आपको नीचे एंटर करना होता है। तो यहाँ पे हमने जो है नंबर एंटर कर लिया है। तो इस तरह से आपको अपने आईडी का नंबर एंटर करते हुए डिक्लेरेशन को एक्सेप्ट करना होता है, मतलब इस पर चेक लगा देना होता है इस तरह से। उसके बाद प्रोसीड पे टाइप कर देना होता है। फिर आपको अपना एम पिन और टी पिन बनाना होता है। तो सबसे पहले तो आपको एक ओटीपी भेजा जाता है, वो ओटीपी आपको ऊपर एंटर करना होता है और नीचे आपको एम पिन बनाना होता है फोर डिजिट का, और उसके नीचे आपको टी पिन बनाना होता है, वो भी फोर डिजिट का होता है। ये एम पिन लॉगिन करते टाइम आपसे मांगा जाता है और टी पिन ट्रांजेक्शन करते टाइम आपको एंटर करना होता है। तो ये दोनों ही आपको याद रखना होता है।
तो हमने यहाँ पे ओटीपी इंटर कर लिया, उसके बाद हम अपना एम पिन इंटर कर लेते हैं। फोर डिजिट का अपने मन से हम यहाँ पे इंटर कर लेते हैं कोई भी एम पिन, और यहाँ पे टी पिन भी इसी तरह से अपनी मर्ज़ी से हम जो है रख सकते हैं, सेट कर सकते हैं। इसके बाद हमें सीक्रेट क्वेश्चन सेट करना होता है, या फिर इसको आप सिक्योरिटी क्वेश्चन भी कह सकते हैं। तो यहाँ पे हम अपनी मर्ज़ी से अपना क्वेश्चन खुद ही पिक कर सकते हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं और उसका आंसर हम अपनी मर्ज़ी से सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप कोई भी क्वेश्चन इस तरह से चूज़ कर सकते हैं और उसका आंसर यहाँ पे नीचे एंटर कर सकते हैं और उसके बाद आपको प्रोसीड पे टैप कर देना होता है। ये सब कुछ कर लेने के बाद तो प्रोसीड पे हमें यहाँ पे टैप कर देना है। अब इसमें थोड़ा सा टाइम लेगा ये। तो अब हमारा वॉलेट अकाउंट क्रिएट हो चुका है, रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे हमें लॉगिन करना होता है अपना एम पिन इंटर करके। तो चलिए एम पिन इंटर करते हुए लॉगिन करते हैं। लॉगिन करने पे आपको नीचे एक बैनर देखने को मिलता है, ओपनिंग इंस्टेंट अकाउंट। तो आपको इसी पे क्लिक कर देना है। आपको ऑप्शन भी मिलता है क्लिक here, तो उसी पे आपको क्लिक कर देना है, टैप कर देना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं ना, आपके सामने इस तरह का पेज आता है जिसमें आपकी डिटेल्स ऑलरेडी फिल्ड होती है। यहाँ पे आपको सिर्फ नेक्स्ट पे टैप करना होता है। अगर आप चाहें तो रेफरल कोड एंटर कर सकते हैं, जो कि ऑप्शनल होता है, तो आप चाहें तो वो एंटर कर सकते हैं, नहीं तो उसको छोड़ सकते हैं। अगर आपको किसी ने रेफर किया हो तो आप उसका कोड यहाँ पे एंटर कर सकते हैं, अगर आपके पास कोड मौजूद है तो। और यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना होता है। स्क्रीन भी हमारी ब्लैंक हो चुकी है, I don't know कि क्यों यहाँ पे ब्लैंक दिखा रही है स्क्रीन, तो इसके लिए यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना होता है। मतलब ये रिकॉर्डिंग में स्क्रीन ब्लैंक दिखा रही है और मैं वॉइस ओवर कर रहा हूँ। जैसे जैसे यहाँ पे प्रोसेस होता है वो सब आप लोगों को समझा रहा हूँ ताकि आप लोग अच्छे से अपना अकाउंट ओपन कर सकें। अब यहाँ पे हमें अपना आधार नंबर एंटर करना होता है, तो चलिए यहाँ पे अपना आधार नंबर एंटर कर लेते हैं फटाफट से। क्योंकि ये एक E K Y C based Aadhaar O T P based account होता है, तो इसलिए आपका मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से लिंक्ड होना चाहिए, तभी आप ये अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो आपको अपना आधार नंबर एंटर कर लेने के बाद नेक्स्ट पे टैप कर लेना होता है और उसके बाद आपके लिंक्ड मोबाइल नंबर पे, जो आधार कार्ड से आपका मोबाइल नंबर लिंक्ड है, उस पर एक ओटीपी आता है और वही ओटीपी यहाँ पे आपको एंटर करना होता है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे टैप कर देना होता है। कभी-कभी आधार ओटीपी आने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो अगर टाइम लगे तो आपको वेट कर लेना है यहाँ पे। और अगर फिर भी ऐसा लगे कि आधार ओटीपी नहीं आ रहा है तो आप एक बार दोबारा से कोशिश कर सकते हैं, मतलब पूरा प्रोसेस आपको फिर से करना होगा। तो इस तरह से कभी-कभी टाइम लग जाता है और अगर जल्दी आ जाए तो आपको सिर्फ यहाँ पे ओटीपी इंटर करके नेक्स्ट पे टैप कर लेना है। और जैसे ही आप ओटीपी इंटर करके नेक्स्ट पे टैप करते हैं तो वेरिफिकेशन एक तरह से आपके आधार कार्ड का हो जाता है और आपकी डिटेल्स आधार की वो फेच कर ली जाती हैं। और इन्हीं डिटेल्स की बेस पे हमारा अकाउंट ओपन होता है, जो कि एक लिमिटेड केवाईसी अकाउंट होता है, जिसको हम ई केवाईसी भी कहते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे अपना आधार ओटीपी इंटर करते हैं। ओटीपी इंटर करने के बाद नेक्स्ट पे टैप करना होता है, तो फटाफट से ओटीपी इंटर कर लेते हैं और उसके बाद नेक्स्ट पे टैप कर लेते हैं।
और जैसे ही हम नेक्स्ट पे टाइप करते हैं, यहाँ पे प्रोसेसिंग होगी थोड़ी देर के लिए और उसके बाद हमारे आधार की डिटेल्स फेच कर ली जाएंगी, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। उसके बाद हमें कंटिन्यू पे टैप कर लेना होता है। कंटिन्यू पे टैप कर लेने के बाद हमें यहाँ पे अपना पैन नंबर इंटर करना होता है। जो पैन कार्ड का नंबर होता है वो हमें यहाँ पे इंटर करना होता है। तो यहाँ पे हमें अपनी पैन डिटेल्स इंटर कर लेनी है फटाफट से और उसके बाद हमें फिर से नेक्स्ट पे टैप कर लेना होता है। तो पैन कार्ड नंबर एंटर करने के बाद हमें नेक्स्ट पे टाइप करना होता है और याद रहे कि आपको अपनी डिटेल्स एकदम सही सही से फिल करनी है। नेक्स्ट पे टाइप करेंगे, थोड़ी देर के लिए प्रोसेसिंग होगी, उसके बाद यहाँ पे स्क्रीन ब्लैंक हो गई, बट कोई नहीं, थोड़ा सा हमें वेट करना है यहाँ पे। और उसके बाद हमें यहाँ पे अपनी पर्सनल डिटेल्स इंटर करनी होती हैं, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे। तो सबसे पहले मैरिटल स्टेटस आपको चूज़ कर लेना है, सेलेक्ट कर लेना है अपना। मैंने यहाँ पे सिंगल सेलेक्ट कर रखा है, तो आप अपने जो भी मैरिटल स्टेटस है उसके हिसाब से चूज़ करिएगा। उसके बाद ऑक्यूपेशन आपको सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका ऑक्यूपेशन है वो आपको चूज़ कर लेना है यहाँ पे। तो यहाँ पे बहुत सारे आपको ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, आप अपने ऑक्यूपेशन के हिसाब से चूज़ कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे स्टूडेंट चूज़ कर रहा हूँ। तो इस तरह से हम अपना ऑक्यूपेशन चूज़ करते हैं। उसके बाद हमें अपनी एनुअल इनकम सेलेक्ट कर लेनी होती है। तो यहाँ से हम अपनी एनुअल इनकम सेलेक्ट करेंगे। तो इस तरह से हमें अपनी एनुअल इनकम सेलेक्ट कर लेनी है और उसके बाद कास्ट अपनी सेलेक्ट कर लेनी है। तो अपनी कास्ट आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद कम्युनिटी भी सेलेक्ट करनी होती है, तो ये भी हम जो है सेलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ से आप अपनी कम्युनिटी सेलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट पे टैप कर देंगे और उसके बाद नॉमिनी डिटेल्स, यहाँ पे आप अपने नॉमिनी का फुल नेम इंटर करेंगे, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ इंटर करेंगे, उसके बाद रिलेशनशिप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। तो चलिए फटाफट से हम ये सारी डिटेल्स इंटर कर लेते हैं। और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ है। बताना चाहूँगा कि जब तक आप अपने अकाउंट की फुल केवाईसी नहीं करा लेते हैं तब तक आप माइनर को अपना नॉमिनी नहीं बना सकते हैं। तो इसलिए आप ये सोच समझ के अपने नॉमिनी की डिटेल्स इंटर करिएगा कि माइनर नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये एक फुल केवाईसी अकाउंट नहीं है, बाद में आपको फुल केवाईसी कराना होता है। तो इस तरह से अपनी सारी डिटेल्स, मतलब अपने नॉमिनी की सारी डिटेल्स इंटर कर लेते हैं। रिलेशनशिप यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो रिलेशनशिप यहाँ पे जो भी आपका रिलेशन है आपके नॉमिनी के साथ में, वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद आपको बैंक ब्रांच चूज़ करना होता है कि UCO Bank के कौन से ब्रांच में आप अपना अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं। तो इसके लिए ब्रांच कोड होता है, वो कोड आपको सेलेक्ट करना होता है। लेकिन अगर आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे ना तो यहाँ पे आपको लंबी लिस्ट मिलती है, उसमें आप ढूंढेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। तो इसलिए यहाँ पे आपको सर्च का भी ऑप्शन मिलता है। तो सबसे आसान तरीका है कि आप अपने सिटी का नाम, अपने एरिए का नाम यहाँ पे ऊपर एंटर करिए सर्च में, तो आपका जो ब्रांच कोड है ना, जो आपके सिटी का ब्रांच है, वो आपको नज़र आ जाएगा। तो आप इजीली उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आप अपना अकाउंट उसमें ओपन कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने अपने सिटी का नेम यहाँ पे इंटर किया, तो यहाँ पे मेरी सिटी मुझे दिखाई दी, सिटी का ब्रांच कोड। उसके बाद यहाँ पे आप चाहें तो नॉमिनी का एड्रेस चेंज कर सकते हैं अगर कोई दूसरा एड्रेस है तो।
और अगर सेम एड्रेस है तो आपको सिर्फ सबमिट पे टैप करना है। सबमिट पे टैप करेंगे तो थोड़ी देर के लिए प्रोसेसिंग होगी, तो इसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना होगा यहाँ पे। और इसके बाद आपका अकाउंट सक्सेसफुली ओपन हो जाता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इसके बाद आपको आपके अकाउंट की सारी डिटेल्स मिल जाती हैं, जैसे कि आपका कस्टमर आईडी, आपका account number, IFSC code, branch का जो नेम है वो मिल जाता है। तो सारी डिटेल्स आपको मिल जाती है। लेकिन इस अकाउंट पे कुछ लिमिटेशंस, कुछ रिस्ट्रिक्शंस होते हैं, क्योंकि ये ई के वाई सी अकाउंट है। बाद में आपको अपने अकाउंट की फुल के वाई सी करानी होती है और वही रिस्ट्रिक्शन होते हैं जो मैंने ऑलरेडी बता रखे हैं कि आप इसमें एक लाख रुपए तक का बैलेंस रख सकते हैं और साल भर में टोटल दो लाख रुपए तक का ट्रांजेक्शन कर सकते हैं इस अकाउंट से। और यहाँ पे इस अकाउंट के फीचर्स भी बताए गए हैं, जैसे कि फ्री वर्चुअल डेबिट कार्ड मिलता है, ज़ीरो बैलेंस अकाउंट है और आपको up to four percent interest rate मिलता है और आप जो ईजिली यूपीआई आईडी क्रिएट कर सकते हैं इसी वॉलेट ऐप से। तो काफ़ी अच्छे फीचर्स मिलते हैं आपको इस अकाउंट के साथ में। और यहाँ पे आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि बारह महीने की वैलिडिटी होती है, आपको बारह महीने के अंदर अंदर इस अकाउंट की फुल केवाईसी करा लेनी होती है, नहीं तो ये अकाउंट अपने आप बंद हो जाता है। यहाँ पे आप जब ऐप पे आएंगे तो आपको नीचे एक नया फंक्शन, एक नया मेन्यू देखने को मिलेगा जो कि इस अकाउंट के लिए होता है, जहाँ से आप अपने अकाउंट की डिटेल्स वगैरह चेक कर सकते हैं, ट्रांजैक्शन वगैरह चेक कर सकते हैं। उसके अलावा चाहे तो आप ट्रांजैक्शन वगैरह कर सकते हैं, फंड ट्रांसफ़र करना हो तो आप कर सकते हैं ईजिली। तो आपको यहाँ पे काफ़ी सारे अलग अलग ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, जैसे कि अपडेट के वाई सी डिटेल्स, जहाँ से आप अपने अकाउंट की फुल के वाई सी करा सकते हैं वीडियो के वाई सी को बुक करके, शेड्यूल करके। और यहाँ से आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है जहाँ से आप जो है अपने वर्चुअल डेबिट कार्ड को भी देख सकते हैं। तो वर्चुअल डेबिट कार्ड का यहाँ पे एक आपको ऑप्शन देखने को मिलता है जिस पे आप टाइप करेंगे तो आपको अपना वर्चुअल कार्ड दिखाई देगा,
जिसे हम चाहे तो ऑनलाइन यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि ऑनलाइन ट्रांजैक्शन वगैरह करना हो, शॉपिंग वगैरह करना हो तो हम इससे कर सकते हैं। हम यहाँ से अपने वर्चुअल डेबिट कार्ड की डिटेल्स देख सकते हैं। ये रुपये का डेबिट कार्ड है। और आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि आगे आने वाले टाइम में आप लोगों को बताऊँगा कि इस अकाउंट के लिए आप फुल केवाईसी कैसे करा सकते हैं वीडियो केवाईसी को शेड्यूल करके। तो दोस्तों इस video में इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू, धन्यवाद।